Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम इंडो ग्रीक अर्थात हिंद यवन आक्रमण के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, हमने मौर्य वंश के जो शक्तिशाली शासक थे, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक महान, इन सब के बारे में अच्छे से पहले वाले वीडियोज में पढ़ा है। और हम जो भी पढ़ाते हैं वो सारा इतिहास विषय से संबंधित जो परीक्षाएं लगती हैं उनसे संबंधित इन्फॉर्मेशन होती है। तो आप हमारे वीडियोस को अच्छे से देखिएगा, सुनिएगा, याद करिएगा। और यदि आपने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलें और आप परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकें। तो देखिएगा, इस वीडियो में पढ़ते हम हिंद यवन आक्रमण क्या था। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्युकस को परास्त कर भारत के पश्चिमोत्तर प्रदेशों तथा अफगानिस्तान पर अपना अधिकार कर लिया था। लगभग 305 से 206 ईसा पूर्व तक सेल्युकस वंशी राजाओं का भारतीय नरेशों के साथ मैत्री संबंध बना रहा। परवर्त परंतु परवर्ती मौर्य नरेशों के निर्बल शासनकाल में स्थिति बदल गई तथा मौर्य साम्राज्य के पतनोपरांत भारत पर पश्चिमोत्तर से पुनः विदेशियों के आक्रमण प्रारंभ हो गए। यह देश का दुर्भाग्य था कि उस समय आक्रमणकारियों का सामना करने के लिए यहाँ चंद्रगुप्त जैसा कोई सम्राट नहीं था। ठीक है, इसमें सर्वप्रथम आने वाले बल्ख जो बैक्ट्रिया के यवन शासक थे, उन्होंने भारत के कुछ प्रदेशों को जीत लिया। इन्हीं भारतीय यवन राजाओं को हिंद यवन अर्थात इंडो ग्रीक अथवा बक्ती यवन बैक्ट्रियन ग्रीक कहा गया है। हिंद यवन शासकों की जानकारी प्राप्त करने के इतिहास के साधन देखिएगा कौन कौन से हैं। सबसे पहले पुरातात्विक स्रोत। तो पुरातात्विक स्रोतों में सिक्के, अभिलेख आदि का मुख्य योगदान रहा है। इनका विवरण इस प्रकार से है। सिक्के सबसे पहले हम पढ़ते हैं, हिंद यवन शासकों की जानकारी प्राप्त होती है सिक्कों से, तो सिक्के पढ़ते हैं। इंडो ग्रीक अर्थात हिंद यवन शासकों ने भारत में सिक्के चलाए। पहली बार इंडो ग्रीक शासकों द्वारा किसी राजा से संबंधित सिक्कों का प्रचलन हुआ। पहले क्या चलते थे? आहत सिक्के चलते थे, पंचमार के सिक्के चलते थे। अब क्या है कि पहली बार ऐसे सिक्के आए जो किसी राजा ने चलाए और ये ये सिक्के थे इंडो ग्रीक सिक्के, अर्थात इंडो ग्रीक अर्थात हिंद यवन शासकों के सिक्के। प्राचीनतम सिक्के आहत सिक्के कहलाते हैं। आहत सिक्कों के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, ओके, वहाँ देखिएगा। इंडो ग्रीक शासकों ने ही पहली बार इन सिक्कों पर राजा का चित्र और लिपि अभिलेख अंकित करवाया था। ठीक है, प्राचीनतम शासकों द्वारा चलाए गए सिक्के इंडो ग्रीक सिक्के कहलाते हैं।
इंडो ग्रीक शासकों की वंशावली या इतिहास जानने का सबसे प्रमुख साधन उन शासकों द्वारा चलाए गए सिक्के ही हैं। इंडो ग्रीक शासकों ने सोने, चांदी, तांबे व कांस्य के सिक्के चलाए, लेकिन सातवाहनों ने सर्वाधिक प्रकार की धातु के सिक्के चलाए, लेकिन इन्होंने सोने, चांदी, तांबे व कांस्य के अलावा सीसा व पोटीन के भी सिक्के चलाए थे। सिक्कों के अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक्स न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। तो सिक्कों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? न्यूमिस्मेटिक्स। उत्तर पश्चिम में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन यवन शासकों ने ही करवाया था। तो उत्तर पश्चिम में जो स्वर्ण सिक्के हैं उनका प्रचलन यवन शासकों ने करवाया था। यवनों के चांदी के सिक्के द्रम कहे जाते हैं। तो द्रम किसे कहा जाता है? यवनों द्वारा चलाए गए चांदी के सिक्के द्रम कहे जाते हैं। यह नाम बहुत बाद तक प्रचलित रहा। अन्य साक्ष्यों में हेलियोडोरस के बेस नगर जो विदिशा में स्थित है से प्राप्त गरुड़ स्तंभ लेख का भी उल्लेख किया जा सकता है, जिसमें यवनों की भारतीय धर्म के प्रति निष्ठा सूचित होती है। इन सभी प्रमाणों के आधार पर हम हिंद यवन शासकों के इतिहास का पुनर्निर्माण करते हैं। ये तो थे आपके सिक्के जो पुरातात्विक स्रोत में आते हैं। फिर दूसरा पुरातात्विक स्रोत है अभिलेख, खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख। इसके बारे में हमने पहले पढ़ा हुआ है, देखिएगा खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख। खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख जो उड़ीसा में है, यह अभिलेख कलिंग उड़ीसा में जो चेदी वंश के शासक खारवेल द्वारा स्थापित करवाया गया। इसका काल फर्स्ट ईसा पूर्व माना जाता है। ये भारत का पहला प्रशस्ति अभिलेख है। इस अभिलेख में पहली बार महाराजा शब्द का उल्लेख मिलता है। इस अभिलेख के अनुसार खारवेल ने शासन के बारहवें वर्ष पाटलिपुत्र पर आक्रमण किया और किसी बृहस्पति मित्र नामक शासक को पराजित किया तथा पाटलिपुत्र से जैन तीर्थंकर शीतलनाथ की मूर्ति पुनः कलिंग ले आया, जिसे नंद शासक महापदम महापदम नंद कलिंग को जीतकर अपने साथ ले गया था। स्मिथ ने बृहस्पति मित्र की पहचान पुष्यमित्र शुंग से की है। यह अभिलेख ब्राह्मी लिपि में अंकित है और इसमें खारवेल की उपलब्धियों का वर्णन मिलता है। इसी अभिलेख से जानकारी मिलती है कि खारवेल जैन मतानुयायी था और उसके वंश का संस्थापक महामेघवाल था। इस अभिलेख के अनुसार खारवेल ने शासन के पांचवें वर्ष सिंचाई के लिए महापद्म नंद द्वारा निर्मित नहर का विस्तार तंसुली से कलिंग तक करवाया। रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख जो गुजरात में है और पहली शताब्दी का है। यह अभिलेख भाषा में पहला वृहद एवं विस्तृत अभिलेख है। इस अभिलेख में शक शासक रुद्रदामन की उपलब्धियों का वर्णन है। इस अभिलेख के अनुसार रुद्रदामन ने सातवाहन शासक वशिष्ठी पुलुमावी को पराजित किया तथा अपनी पुत्री से विवाह करवाया। इस अभिलेख से जानकारी मिलती है कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय सौराष्ट्र क्षेत्र में पुष्यगुप्त ने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया और अशोक के समय योनराज योनराज तुसासे योनराज योनराज तुसासे ने इस झील की मरम्मत करवाई। रुद्रदामन के समय उसके अधिकारी सुविशाख ने इस झील की पुनः मरम्मत करवाई। पता चलता है कि रुद्रदामन ने झील की मरम्मत करवाने के लिए अपनी प्रजा से बेगार, जिसको विष्टि कहा गया है, करवाई थी। पहली बार बेगार अभिलेख के साक्ष्य जूनागढ़ है। इसी में बेगार शब्द का उल्लेख पहली बार हुआ है। इन सभी अभिलेखों के अलावा भी कई अभिलेख हैं जिनसे हिंद यूनानी शासकों के बारे में जानकारी मिलती है। देखिएगा, नागनिका का नाना घाट अभिलेख जो सातवाहन शासक सातकर्णी की पत्नी का है। गौतमी बलश्री का नासिक अभिलेख, गौतमी पुत्र सातकर्णी की माँ। वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी का कान्हेरी अभिलेख, हेलियोडोरस का बेस नगर जो विदिशा में स्थित है का गरुड़ स्तंभ अभिलेख, धनदेव का अयोध्या अभिलेख जो मध्य प्रदेश और ये मध्य प्रदेश में है और ये जो धनदेव है ये शुंग वंश का अधिकारी था। अब देखिएगा अगले आते हैं साहित्यिक स्रोत। तो इसमें जो हिंद यवन शासक हैं उनके जो साहित्यिक उनकी जानकारी के जो साहित्यिक स्रोत हैं वो कौन कौन से हैं। गार्गी संहिता ये ज्योतिष से संबंधित है। मालविका अग्निमित्रम कालिदास का है। मनुस्मृति पुराण, पुराण में मत्स्य पुराण, वायु पुराण, ब्रह्मांड पुराण। आर्य मंजूश्री मूलकल्प ये बौद्ध ग्रंथ है। थेरावली कथा मेरुतुंग द्वारा रचित है जो जैन ग्रंथ है। हरिवंश, कालकाचार्य कथानक जैन ग्रंथ, फाह्यान व वेनसांग का विवरण, दिव्यावदान बौद्ध ग्रंथ है। तारानाथ का विवरण है, वो बौद्ध भिक्षुक था वो तारानाथ नाम का विद्वान। अब देखिएगा विदेशी साहित्य, तो इंडो ग्रीक शासकों के या अर्थात हिंद यवन जो शासक है उनके विदेशी साहित्यिक स्रोत कौन कौन से हैं। जो ज्योग्राफी जो टोलमी की है, नेचुरल हिस्ट्री प्लिनी की है, स्ट्रेबो की ज्योग्राफी का है और पोलिबियस का विवरण Periplus of the Erythraean Sea. ठीक है, तो यहाँ पर अपन ने इंडो जो हिंद यवन आक्रमण हुआ था उन सब शासकों के बारे में जो पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत है उनके बारे में पढ़ा, जानकारी प्राप्त की और ये जानकारी परीक्षा उपयोगी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप वीडियो को अच्छे से देखना और लाइक करना, शेयर करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। जो भी हमसे जो भी त्रुटि है उनको सुधारने के लिए भी आप कह सकते हैं, तो आप अपने सुझाव दे सकते हैं। धन्यवाद।